सांसद बृजभूषण शरण सिंह के करीबी Sanjay Singh गुरुवार यानी कल 21 दिसंबर को भारतीय कुश्ती महासंघ डब्ल्यूएफआई के नए अध्यक्ष बन गए। Sanjay Singh के फेडरेशन चीफ बनते ही पहलवान Sakshi Malik ने कुश्ती त्यागने का ऐलान कर दिया। उन्होंने आरोप लगाया कि Sanjay Singh बृजभूषण बिजनेस पार्टनर्स हैं। Sanjay Singh ने अपनी बड़ी जीत के बाद मीडिया से कहा, यह देश के उन हजारों पहलवानों की जीत है जिन्होंने पिछले सात आठ महीनों में नुकसान उठाया है। फेडरेशन के भीतर राजनीति के बारे में पूछे जाने पर संजय ने कहा, हम राजनीति का जवाब राजनीति से और कुश्ती का जवाब कुश्ती से देंगे। देर से हुए डब्ल्यूएफआई चुनाव में Sanjay Singh के पैनल ने ज्यादातर पदों पर आसानी से जीत हासिल की है। भारतीय कुश्ती महासंघ के 21 दिसंबर को हुए चुनाव में Sanjay Singh को 40 वोट मिले, जबकि उनकी प्रतिद्वंदी anita sheoran को सात वोट मिले। राष्ट्रमंडल खेलों की स्वर्ण पदक विजेता anita sheoran का पैनल महासचिव का प्रमुख पद जीतने में कामयाब रहा। इस पद के लिए आरएसपीबी के पूर्व सचिव प्रेमचंद लोचब ने Darshan Lal को 27-19 मतों से हराया। वहीं राष्ट्रीय राजमार्गों पर फूड ज्वाइंट्स की चैन चलाने वाले और प्रदर्शनकारी पहलवानों के करीबी माने जाने वाले देवेंद्र सिंह कादियान ने आईडी नानावटी को 32-15 मतों से हराकर वरिष्ठ उपाध्यक्ष का पद पर दावा किया। अब आपको बता दें कि बृजभूषण खेमे के उम्मीदवारों ने कितने पद जीते, तो बृजभूषण खेमे ने 15 में से 13 पदों पर जीत हासिल की। दिल्ली के जयप्रकाश, पश्चिम बंगाल के असीत कुमार साहा, पंजाब के करताल सिंह, मणिपुर के एन फोनी ने चुनाव जीतकर उपाध्यक्ष के सभी चारों पदों पर कब्जा कर लिया। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री मोहन यादव चुनाव के लिए नहीं आए, उन्हें उपाध्यक्ष के लिए केवल पाँच वोट मिले। बृजभूषण खेमे में से उत्तराखंड के सत्यपाल सिंह देशवाल नए कोषाध्यक्ष बन गए। उन्होंने जम्मू कश्मीर के दुष्यंत शर्मा को हराया। देशवाल को चौंतीस और शर्मा को बारह वोट मिले। कार्यकारिणी के पांचों सदस्य भी बृजभूषण के खेमे में से हैं, जिसके बाद ही Sakshi Malik ने कुश्ती त्यागने का ऐलान कर दिया। बृजभूषण शरण सिंह के करीबी Sanjay Singh के डब्ल्यूएफआई चीफ बनने पर पहलवान Sakshi Malik ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कुश्ती से संन्यास लेने की घोषणा कर दी। आपको याद दिला दें कि Sakshi Malik समेत कई महिला पहलवानों ने कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण पर यौन शोषण के आरोप लगाए थे और दिल्ली के जंतर मंतर पर कई दिनों तक धरना दिया था। गुरुवार को Sakshi Malik, बजरंग पुनिया, विनेश फोगाट मीडिया के सामने काफी भावुक नजर आए। Sakshi Malik ने कहा, एक बात और कहना चाहूंगी कि लड़ाई लड़ी, पूरे दिल से लड़ी, लेकिन अगर प्रेसिडेंट बृजभूषण जैसे आदमी ही रहता है जो उसका बिजनेस पार्टनर है, वो अगर इस फेडरेशन में रहेगा तो मैं अपनी कुश्ती को त्यागती हूँ। उन्होंने कहा कि देशवासियों को धन्यवाद जिन्होंने आज तक इतना सपोर्ट किया और मुझे इस मुकाम तक पहुंचाया। ऐसी ही और लेटेस्ट खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ।